नमस्कार, मैं Avinash Ranjan Gupta आप सभी का अपने चैनल पर हार्दिक अभिनंदन करता हूं। आज के इस वीडियो में हम अध्ययन करने वाले हैं तुम कब जाओगे अतिथि पाठ के बारे में। इस पाठ के लेखक का नाम है शरद जोशी जी और ये हिंदी के सुप्रसिद्ध व्यंग्यकार हैं। इस पाठ में हम लोग इस पाठ के घटनाक्रम, इस पाठ का उद्देश्य, इस पाठ का सार, इस पाठ से जुड़े प्रश्नोत्तर आदि विविध बिंदुओं पर विस्तृत रूप से अध्ययन करेंगे। तो शुरू करते हैं तुम कब जाओगे अतिथि का संपूर्ण अध्ययन। सबसे पहले हम लोग इस पाठ के उद्देश्य पर विचार कर लेते हैं। इस पाठ को पढ़ने के बाद हम लोग मेजबानों की मानसिकता के बारे में जान सकेंगे। मेजबान कहने का मतलब हुआ होस्ट, अर्थात हम किसी के घर में जाते हैं और जो हमारी मेहमान नवाजी करता है उसे ही हम लोग कहते हैं मेज़बान। मेहमान भी सबक सीख पाएंगे, अर्थात मेहमानों को भी कितने दिन रहना चाहिए और कैसे रहना चाहिए एक मेज़बान के घर में, इसके बारे में भी उन्हें जानकारियाँ प्राप्त होंगी। एक दिन के बाद मछली और दो दिन के बाद अतिथि से गंध आने लगती है, अर्थात एक दिन अगर हम लोग मछली को ऐसे छोड़ दें तो दूसरे दिन मछली से गंध आने लगती है और दो दिन अगर अतिथि किसी के घर रह जाता है तो तीसरे दिन उससे गंध आने लगती है, अर्थात अब उसे वहाँ पर से चले जाना चाहिए। मेज़बान जब एक ही सब्जी दो तीन बार बना दे तो मेहमान को समझ जाना चाहिए कि इसका अर्थ क्या है। इसका अर्थ है कि अब मेज़बान मेहमान की मेहमान नवाजी करने में और इंटरेस्टेड नहीं है। लेखक परिचय पर हम लोग विचार कर लेते हैं। लेखक का नाम है शरद जोशी। हम लोग यहाँ देख सकते हैं इनका जन्म मध्य प्रदेश के उज्जैन शहर में 21 मई 1931 को हुआ। ये हिंदी के सुप्रसिद्ध व्यंग्यकार हैं और इनकी मृत्यु 5 सितंबर 1991 में मुंबई में हुई। इन्हें तरह-तरह के पुरस्कारों से नवाजा गया है और इनकी रचनाएं कुछ इस प्रकार की है। आप वीडियो को पॉज करके इनकी रचनाओं के बारे में ज़रूर अध्ययन कीजिएगा। अब हम लोग आ जाते हैं पाठ के घटनाक्रम पर। इस पाठ में मुख्य रूप से तीन ही कैरेक्टर हैं। पहला अतिथि, दूसरा लेखक और तीसरा लेखक की पत्नी। अतिथि के रूप में अगर हम लोग इस पाठ के घटनाक्रम पर विचार करें तो वो कुछ इस प्रकार से है। अतिथि का सिगरेट का धुआं छोड़ते हुए निसंकोच बैठना, अर्थात वो मेज़बान के घर में बैठा हुआ है और निसंकोच सिगरेट का धुआं छोड़ रहा है। चार दिनों से लेखक के घर पर वह टिका हुआ है। दो दिन के आतिथ्य के पश्चात विदा लेने के स्थान पर कपड़े धोने के लिए लॉन्ड्री में दे देता है। अतिथि देवो भवो की पारंपरिक संकल्पना को धूल धूसरित करता है, अर्थात अतिथि को देवता का रूप माना जाता है और देवता किसी के घर में ज़्यादा देर तक नहीं रुकते।
लेकिन इन्होंने इस परंपरा को, इस संकल्पना को धूल धूसरित कर दिया। चौथे दिन भी लेखक के घर में ही टिके हुए फिल्मी पत्रिका के पन्ने पलट रहे हैं, लॉन्ड्री से कपड़े भी धुल कर आ चुके हैं। अतिथि का लेखक के घर में टिके रहना उसे सोचने पर मजबूर कर देता है कि आखिर ये जाने का नाम क्यों नहीं लेते। अतिथि को सम्मानपूर्वक चले जाना चाहिए। तो ये है अतिथि के दृष्टि से पाठ का घटनाक्रम। अब हम लोग लेखक की पत्नी के आधार पर इस पाठ के घटनाक्रम पर विचार करते हैं। जब अतिथि लेखक के घर में आए तो लेखक की पत्नी ने सादर नमस्ते करते हुए अतिथि का स्वागत किया। रात के भोजन में दो सब्जियों और रायते के अतिरिक्त मिष्ठान भी बनाया। मिष्ठान अर्थात स्वीट डिश। लॉन्ड्री पर अतिथि के कपड़े देने की बात सुनकर इनकी आंखें बड़ी बड़ी हो गईं, अर्थात विस्मय से फैल गईं। इनका मानना था कि अब ये चले जाएंगे, लेकिन जब इन्होंने लॉन्ड्री में कपड़े देने की बात की, इसका मतलब ये और कुछ दिन ठहरेंगे। चौथे दिन भी अतिथि के टिके रहने पर खिचड़ी बनाई जाती है। स्वागत और सत्कार की ऊष्मा समाप्त हो चुकी है। अब आते हैं घटनाक्रम लेखक की दृष्टि से। लेखक ने गले लगाकर अतिथि का स्वागत किया था जब अतिथि उनके घर आया था। अतिथि के सम्मान में रात का भोजन डिनर के रूप में बदल दिया गया। दूसरे दिन दोपहर के भोजन को लंच की गरिमा प्रदान की गई। रात में अतिथि को सिनेमा भी दिखाया गया। अतिथि द्वारा अपने कपड़े लॉन्ड्री में देने की सूचना पर लेखक की पत्नी की आंखें विस्मय से फैल गई। इस प्रसंग पर जब पत्नी की आंखें बड़ी होती है तो लेखक का मन छोटा होने लगता है। चौथे दिन अतिथि और लेखक के बीच में एक चुप्पी है। लेखक और अतिथि के संबंधों का संक्रमण के दौर से गुजरना, गेट आउट कहने की भावना उत्पन्न हुई, ये सब लेखक को लग रहा है। तो हम लोगों ने तीनों पात्रों की दृष्टि से पाठ के घटनाक्रम पर विचार किया। अब हम लोग देखते हैं इस पाठ की पृष्ठभूमि क्या है, बैकग्राउंड क्या है। देखिए, इस व्यंग्य प्रधान लेख में लेखक ने जबरदस्ती मेहमान नवाजी करवाने वाले मित्र के आचरण और व्यवहार की आलोचना करते हुए अतिथि सत्कार पर करारा व्यंग्य किया है। इनका यह मानना है कि जब किसी के घर में कोई अतिथि आता है तो मेज़बान अपने ही घर में मेहमान की नींद सोते हैं और जागते हैं। अतिथि की रुचि के अनुसार अपनी रुचि को बदल लेते हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि मेज़बान यह मानता है कि यह केवल कुछ ही दिनों के लिए है, पर मेहमान जब जाने का नाम ही नहीं लेता तो सत्कार की ऊष्मा समाप्त होने लगती है, रिश्ते संक्रमण के दौर से गुजरने लगते हैं। अतः मेहमान को समझना चाहिए कि मेज़बान पर बोझ ना बने, बल्कि मेहमान नवाजी के दूसरे दिन भावभीनी विदाई लेकर चला जाए। ये है इस पाठ की पृष्ठभूमि, अर्थात किसी के घर में कोई मेहमान आ गया है, वो चार दिन तक उसी के घर में है और अभी तक उसने अपने जाने का कोई भी संकेत मेज़बानों को नहीं दिया है, जिससे मेज़बान काफ़ी परेशान है।
अब हम लोग आ जाते हैं इस पाठ के सार पर। मैं इस पाठ का सार पढ़ने जा रहा हूँ। आप इस पाठ के सार को ध्यान से सुनिए। इस पाठ के सार को क्रम के अनुसार बनाया गया है, जैसे मेज़बानी का चौथा दिन, दूसरा दिन, पहला दिन, ठीक है। तो आप इस सार को ध्यान से सुनिए ताकि ये पाठ संपूर्ण रूप से आपके दिमाग में आ जाए। देखिए, प्रस्तुत पाठ में तुम कब जाओगे अतिथि में शरद जोशी जी ने ऐसे व्यक्तियों पर व्यंग्य किया है जो अपने परिचित या रिश्तेदार के घर बिना किसी सूचना दिए आ जाते हैं और फिर वहाँ से जाने का नाम नहीं लेते, भले ही उनकी वजह से मेज़बान को कितनी ही परेशानियाँ क्यों ना उठानी पड़े। मेज़बानी का चौथा दिन, पाठ की शुरुआत भी यहीं से होती है। मेहमान नवाजी का चौथा दिन आने पर लेखक को अपने अतिथि के प्रति ऊब होने लगी। उसका मन बार बार कहता है, अतिथि महोदय, पिछले दो दिन से मैं जानबूझकर कैलेंडर की तारीखें तुम्हारे सामने बदल रहा हूँ, पर तुम्हें इसका अर्थ समझ नहीं आ रहा है। तुम्हें यहाँ आए चार दिन हो गए हैं। चाँद पर भी एस्ट्रोनॉट इतने दिन न रुके थे। सारी कुशल मंगल की बातें समाप्त हो चुकी है। अब तो घर की आर्थिक स्थिति भी हिलने लगी है। तुम बताओ, अब तुम कब जाओगे? आतिथ्य के पहले दो दिन, अर्थात अतिथि के आने के पहले दो दिन क्या क्या हुआ देखिए। घर की आर्थिक स्थिति कमजोर होने पर भी अतिथि सत्कार किया गया। पत्नी ने भी आपको भरपूर सम्मान दिया। सामान्य से भोजन करने वाले हम लोगों ने भी रात्रि भोजन को डिनर की गरिमा दी। मन में आशा थी कि बस कल तो तुम चले ही जाओगे, हमारे झूठे आग्रह करने पर भी नहीं रुकोगे। दूसरे दिन दोपहर में लंच कराया व रात को सिनेमा भी दिखाई। अब सत्कार की भी चरम सीमा हो गई थी, पर विदाई का अंतिम क्षण हमें नहीं नसीब हुआ। तीसरे दिन की मार्मिक चोट। तीसरे दिन की सुबह तुमने धोबी को कपड़े देने की इच्छा प्रकट कर हमारी तमाम आशाओं पर पानी फेर दिया और हमें भारी चोट पहुंचाई। मेरी पत्नी इस आशंका से भयभीत हो उठी कि अतिथि अभी कुछ और दिन ठहरेगा। डिनर से खिचड़ी पर आना। लॉन्ड्री से कपड़े धुलकर आ गए, किंतु तुम नहीं गए। मिलने और बातचीत की घड़ियां अब बोझ बनने लगी हैं। बातचीत के विषय खत्म हो गए हैं। लेखक उपन्यास पढ़ने लगे हैं और अतिथि फिल्मी पत्रिका। पत्नी ने आतिथ्य से ऊब कर अब खिचड़ी बनाने की इच्छा प्रकट कर दी। तुम रुके तो उपवास रखने की भी नौबत आ जाएगी। अब तो बहुत हो चुका, अब तुम्हें यहाँ से चलना चाहिए। अब अंतिम एक बिंदु है, काश गेट आउट कहने की नौबत ना आए। तुम्हें यहाँ अच्छा लग रहा होगा, पर घर वालों को नहीं, क्योंकि तुम्हारी यहाँ कल पांचवी सुबह होगी। यदि तुम कल नहीं गए तो मेरी सहनशीलता जवाब दे देगी। मैं यह भूल जाऊंगा कि अतिथि देवता होता है। वैसे भी मनुष्य और देवता का साथ लंबा नहीं निभता। अपना सम्मान बचाना चाहते हो तो चले जाओ, अन्यथा मुझे गेट आउट कहना पड़ेगा। तो इस तरीके से हम लोगों ने इस पाठ के सार पर अध्ययन कर लिया। अब हम लोग इस नतीजे पर तो पहुंच चुके हैं कि शरद जोशी जी के घर में कभी कोई मेहमान आया होगा और वो मेहमान चार दिन रुक चुका है और अगली सुबह पांचवा दिन हो जाएगा, लेकिन अभी भी उसके जाने का संकेत नहीं मिल रहा है। इस वजह से लेखक शरद जोशी जी और उनकी पत्नी काफ़ी परेशान हैं। इसके बहुत सारे कारण हैं, क्योंकि एक तो उनकी आर्थिक स्थिति ठीक नहीं है, उनका घर उतना बड़ा नहीं है और वो अब मेहमान की नींद सोते हैं और मेहमान की नींद जागते हैं, मेहमान के रुचि के अनुसार काम कर रहे हैं। इसीलिए ये सोच रहे हैं कि अब ये इस मेहमान को चले जाना चाहिए। अब हम लोग आ जाते हैं इस पाठ से जुड़े कुछ प्रश्नोत्तर पर। तुम कब जाओगे अतिथि पाठ से प्रश्नावली। देखिए, अतिथि कितने दिनों से लेखक के घर पर रह रहा है? अतिथि पिछले चार दिनों से लेखक के घर पर रह रहा है। कैलेंडर की तारीखें किस तरह फड़फड़ा रही है? कैलेंडर की तारीखें विनम्रता से फड़फड़ा रही हैं। वे पिछले दिन बीतने और अगला दिन आने की सूचना दे रही है और लेखक जानबूझकर मेहमान के सामने, अतिथि के सामने कैलेंडर की तारीखें बदल रहा है। पति पत्नी ने मेहमान का स्वागत कैसे किया? पति ने प्रेम भरी मुस्कान के साथ अतिथि को गले लगाकर उसका स्वागत किया और पत्नी ने सादर नमस्ते कहकर अतिथि का स्वागत किया। दोपहर के भोजन को कौन सी गरिमा प्रदान की गई? दोपहर के भोजन को लंच की गरिमा प्रदान की गई। तीसरे दिन सुबह अतिथि ने क्या कहा? तीसरे दिन सुबह अतिथि ने कहा कि उसे धोबी को कपड़े देने हैं। सत्कार की ऊष्मा समाप्त होने पर क्या हुआ? सत्कार की ऊष्मा समाप्त होने पर अच्छा खासा डिनर और लंच खिचड़ी का रूप ले लिया। लेखक अतिथि को कैसी विदाई देना चाहता था? लेखक और लेखक की पत्नी अतिथि को भावभीनी विदाई देना चाहते थे। वो चाहते थे कि वो और उसकी पत्नी उन्हें रोकने के लिए आग्रह करे कि आप और कुछ दिन रुक जाए, लेकिन वो रुके नहीं। ये अपने नियम को पूरा करना चाहते थे और मेहमान को भी चाहिए था कि वो ना ना करते हुए कुछ दिनों का आतिथ्य लेकर अपने घर चला जाए। कौन सा आघात अप्रत्याशित था और उसका लेखक पर क्या प्रभाव पड़ा? अतिथि का तीसरे दिन लेखक के यहाँ रहना और धोबी से कपड़े धुलवाने की बात कहना लेखक को अप्रत्याशित लगा, अर्थात जिसकी उसने आशा नहीं की थी। साधारण तौर पर कोई भी अतिथि किसी के घर दो से तीन दिन तक ही रहते हैं, लेकिन लेखक के यहाँ रहने वाले अतिथि ने अपने तीसरे दिन वापस जाने के बजाय अपने कपड़े धुलवाने की बात कहकर लेखक को अप्रत्याशित आघात पहुँचाया।
जिससे लेखक तिलमिला उठे। और लेखक ने धोबी की जगह लॉन्ड्री वाले को कपड़े देने का सुझाव दिया ताकि कपड़े जल्दी धुल सके। संबंधों का संक्रमण के दौर से गुजरना, इस पंक्ति से आप क्या समझते हैं? विस्तार से लिखिए। देखिए, इस पंक्ति में लेखक अपने और अतिथि के बीच संबंध के विषय में बता रहे हैं। संक्रमण का अर्थ होता है किसी ऐसी स्थिति से किसी ऐसी स्थिति में जाना जो खराब हो। आप अच्छी स्थिति में हैं और आप ऐसी स्थिति में जा रहे हैं जिसमें आप बीमार हो जाएं, तो इसको कहते हैं संक्रमण। जब अतिथि लेखक के घर आया था तो दोनों में बहुत ही अच्छा संबंध था। दोनों खुश थे, तरह-तरह की बातें कर रहे थे, बहुत सारे विषय थे, लेकिन बीतते समय के साथ सारे विषय चर्चा के समाप्त हो चुके हैं और अब अतिथि को चले जाना चाहिए, क्योंकि अगर वो ज़्यादा दिन तक रहेगा तो अतिथि और लेखक का संबंध खराब हो जाएगा। इसीलिए यहाँ कहा गया है कि संक्रमण के दौर से गुजरना। जब अतिथि चार दिन तक नहीं गया तो लेखक के व्यवहार में क्या-क्या परिवर्तन आया? जब अतिथि चार दिन तक जाने का नाम नहीं ले रहा था तो अतिथि सत्कार में कमी आने लगी। लंच और डिनर खिचड़ी में बदल दिए गए और वो ये भी कह रहे हैं मन ही मन कि अगर तुम नहीं गए तो हम लोग उपवास तक जाएंगे। ये हाई टाइम है, अब आपको चले जाना चाहिए, ये ना हो कि गेट आउट कहने की नौबत आ जाए। तो इस तरीके से हम लोगों ने इस पाठ के मुख्य प्रश्नों पर भी विचार कर लिया। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो ज़रूर अच्छा लगा होगा। हम पुनः मिलेंगे किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।